जय हिंद दोस्तों, welcome back to TubeTALK. दोस्तों eternals मूवी फाइनली अब सिनेमाज में रिलीज़ हो चुकी है और ये मार्वल्स की एक मोस्ट अवेटेड मूवी है, लेकिन इंडिया में sooryavanshi के रिलीज़ की वजह से बहुत ही कम स्क्रीन इस मूवी को रिलीज़ होने के लिए मिली हैं। इसलिए अब काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास eternals को देखने का फ़िलहाल एक्सेस नहीं है और वो इस मूवी के ओटीटी रिलीज़ का वेट कर रहे हैं। तो दोस्तों इस मूवी को कब ओटीटी पे रिलीज़ किया जाएगा और मोस्ट इंपॉर्टेंटली इस मूवी का रिव्यू क्या है, ये सब आपको इसी वीडियो में सुनने को मिलेगा। इसलिए वीडियो को पूरा सुनना, कहीं भी मिस मत करना। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि ऐसी इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। दोस्तों बात करूँ अगर क्विक रिव्यू ऑफ eternals तो अभी तक इसकी रेटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी निकल कर नहीं आई है। मूवी को काफ़ी लेंदी माना गया है और 10 सुपर हीरोज़ के साथ आपको इंट्रोड्यूस कराया जाएगा इस मूवी में। इस वजह से बहुत ज़्यादा क्लटरिंग हो चुकी है इस मूवी की। इस मूवी के अंदर आपको किसी का भी बैकग्राउंड इतने अच्छे से नहीं दिखाया गया है कि आप उस सुपर हीरो के साथ इमोशनली कनेक्ट कर पाएँ, जैसे कि आप एमसीयू की दूसरी मूवीज़ में देखते हैं। इस वजह से दोस्तों इसकी एक खिचड़ी बनती हुई नज़र आई है इस मूवी में। इसकी लेंथ भी लंबी रखी गई है और इसके साथ साथ इसके अंदर काफ़ी सारे कैरेक्टर्स को इंट्रोड्यूस किया गया है, तो एक खिचड़ी सी बन गई है जो कि अभी तक के रिव्यूज़ जो हैं वो निकल कर आए हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिव्यूज़ नहीं हैं। तो अगर अच्छे रिव्यूज़ नहीं है तो काफ़ी ज़्यादा लोग जो कि इसे पहले सिनेमा में देखना चाह रहे थे वो भी अब सोच रहे हैं कि इसके ओटीटी रिलीज़ के बाद इसे ओटीटी पे ही देख लिया जाए। हालांकि सबने ये ज़रूर कहा है कि जो इसका एक्शन वीएफएक्स में है वो आपको सिनेमा में ही एक अच्छा एक्सपीरियंस देगा, घर पर नहीं देगा। लेकिन फिर भी दोस्तों अब ये आप लोग फैसला कर चुके हैं ओटीटी रिलीज़ का, तो अब ये जानना चाहते हैं आप कि इसका ओटीटी रिलीज़ कब होने वाला है, जिसका एग्जैक्टली अब मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो दोस्तों डिज्नी ने इस बार पहले से क्लियर कर दिया है कि वो 45 डेज़ का जो ब्रैकेट होता है सिनेमा रिलीज़ के बाद, कि उसके बाद मूवी जो है ओटीटी पे रिलीज़ कर दी जाएगी, इस बार वो वैलिड नहीं है। इस बार वो 45 डेज़ ना रखते हुए उसे 70 डेज़ कर दिया गया है, यानी कि अब इस मूवी को दो से सवा दो महीने तक आराम से सिनेमा में चलाया जाएगा, उसके बाद इसे ओटीटी पे रिलीज़ किया जाएगा। यानी जो इसकी डेट निकल के आ रही है वो है ऑलमोस्ट फिफ्टींथ ऑफ जनवरी। जी हाँ दोस्तों, सिनेमा के रिलीज़ के बाद ये मूवी ऑलमोस्ट सेवेंटी डेज़ देगी, यानी फिफ्टींथ ऑफ जनवरी को इसे ओटीटी प्लेटफॉर्म डिज्नी पर रिलीज़ किया जाएगा। अब जब ये दोस्तों डिज्नी प्लस पर रिलीज़ होगी तो वो यूएस में रिलीज़ होगी, उसके साथ ही इसे इंडिया में डिज्नी हॉटस्टार पर रिलीज़ कर दिया जाएगा हिंदी और अदर लैंग्वेजेस में। इसे अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है, यानी आप अभी फिर ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि फिफ्टीन जनवरी को इसे डिज्नी प्लस और डिज्नी हॉटस्टार पे एक साथ रिलीज़ कर दिया जाएगा। जब यूएस में रिलीज़ होगी आप इसे इंडिया में भी देख पाएंगे, लेकिन इसका कंफर्मेशन नहीं आया तो ये भी हो सकता है कि इसे सिर्फ डिज्नी प्लस पे जनवरी में रिलीज़ किया जाए और फिर फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़ के वेट के बाद जाके फिर इसे डिज्नी हॉटस्टार पर हिंदी में रिलीज़ किया जाए। बहरहाल हम अभी तक ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं फिफ्टींथ जनवरी के आसपास उसी वीक में आपको ये मूवी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर देखने को मिल जाएगी। मोस्टली 99% जब डिज्नी पर रिलीज़ होगी तो डिज्नी हॉटस्टार इंडिया में भी अदर लैंग्वेजेस के साथ साथ इसे रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप सिनेमा में नहीं जाना चाहते, Eternals movie को देखने के लिए तो आपको भी सेवेंटी डेज़ का वेट करना पड़ेगा मिड ऑफ जनवरी तक। ये थी मेरी आपको छोटी सी अपडेट जहाँ मैंने आपको eternals की अपडेट दे दी। Until I get back to the next review, it's goodbye from TubeTalk.